में एक महान मुनि से मिलता है। एक समय की बात है, एक मुनि अपने आश्रम में ध्यान मग्न थे। अचानक उन्हें बचाओ की आवाज सुनाई दी। मुनि शीघ्र ही आश्रम से बाहर निकले और देखा कि एक नन्हा चूहा दर्द से कराह रहा है। मुनि ने स्नेहपूर्वक पूछा, क्या हुआ बच्चे? चूहे ने उत्तर दिया कि एक कौवा उसे अपनी चोंच में कसकर पकड़े हुए था और उसके कांव कांव करने पर वह कौवे की चोंच से छूटकर नीचे गिर पड़ा। परमात्मा की कृपा से मेरी जान बच गई, चूहे ने कहा। मुनि के हृदय में चूहे के प्रति करुणा जागी। उन्होंने सोचा, इसे बिल्ली बना देना चाहिए ताकि इसे पक्षियों का भय ना रहे। मुनि ने तत्काल मंत्र जाप किया और चूहे को बिल्ली में परिवर्तित कर दिया। चूहा अब बिल्ली बनकर अत्यंत प्रसन्न हुआ। मुनि ने कहा, अब तुम्हें किसी से डरने की आवश्यकता नहीं है। और वह बिल्ली मुनि के साथ रहने लगी। कुछ समय बाद एक दिन एक कुत्ता आश्रम में आ धमका और उसकी नजर बिल्ली पर पड़ी। कुत्ते ने बिल्ली पर हमला कर दिया और बिल्ली ने चिल्लाकर मुनि से मदद मांगी। मुनि ने देखा कि कुत्ता बिल्ली को परेशान कर रहा है तो उन्होंने फिर मंत्र जाप किया और बिल्ली को कुत्ता बना दिया। अब कुत्ता बनकर वह इतना खुश हो गया कि उसकी खुशी का पारावार न रहा। एक चूहे से बिल्ली और फिर बिल्ली से कुत्ता बन जाने की उसकी यात्रा अद्भुत रही। लेकिन समय के साथ उसमें लालच का भाव जागृत हो गया। उसने सोचा, क्यों न मैं एक शेर बन जाऊं, फिर तो कोई भी मुझसे नहीं डरेगा और मैं सभी पर राज करूंगा। वह मुनि के पास गया और निवेदन किया, हे गुरुदेव, कृपया मुझे शेर बना दीजिए। मुनि ने उसकी बात सुनी और दया के भाव से उसे कुत्ते से शेर में परिवर्तित कर दिया। शेर बन जाने के बाद वह अपने आप को अत्यंत शक्तिशाली समझने लगा और गर्व से भर गया। उसके मन में अब लालच के साथ साथ अहंकार भी जागृत हो गया। एक दिन उसने सोचा, क्यों न मैं इस मुनि को ही मार दूं, फिर किसी को यह नहीं पता चलेगा कि मैं पहले चूहा था। जब मुनि ध्यान मग्न थे तो उसने उन पर हमला करने की योजना बनाई, लेकिन मुनि को सब कुछ पहले से ही ज्ञात था। उन्होंने मंत्र जाप किया और उस शेर को पुनः चूहे में परिवर्तित कर दिया। मुनि ने उस चूहे को इस घृणित कर्म के लिए आश्रम से निकाल दिया और चूहा पुनः अपनी पुरानी स्थिति में लौट आया, जहां उसे फिर से अन्य प्राणियों से भय रहने लगा। यह कहानी हमें सिखाती है कि लालच और अहंकार हमें विनाश की ओर ले जाते हैं। हमें जो कुछ मिला है उसमें संतोष करना चाहिए और अधिक की लालसा में अपने वर्तमान को खोना नहीं चाहिए। जीवन में प्रत्येक परिवर्तन और हर पड़ाव कुआ है, इसलिए हमें हर स्थिति से सीख लेकर आगे बढ़ना चाहिए। लालच और अहंकार हमें अंधा बना सकते हैं और हमारी सच्ची प्रकृति और क्षमताओं को छिपा सकते हैं।